चला, कौन है भाई पूछेगा तू, अपनी पुरानी रस्म है वो, है ना? हाँ चल शुरू हो जा। वो जब वो एपिसोड आएगा तब देखना, उसमें है बहुत सारे राज। हाँ तो वो एपिसोड पूरा देखेंगे तो पता चलेगा। तेरा माइक ऑन नहीं है। हाँ
बरतनी पड़ी, ये कितना चैलेंजिंग रहा आपके लिए? और अब बहुत से लोगों का हमने ये भी में देखा कि बहुत लोग डर रहे हैं, और जैसे आपने दिव्यंका के बारे में कहा कि बहुत डेयरिंग है, बहुत गट्स है उनमें, तो कौन ऐसा कंटेस्टेंट रहा इस पूरे दौरान, इस पूरे शो के दौरान, शूट के दौरान, जिसको लगा, जिसके बारे में आपको लगा कि हाँ यार ये बहुत दिलेर है?
सारे, अ, Divyanka was a surprise, Vishal, Rahul, Arjun, अ, सारे ही, मतलब, अ, आ, एक पॉइंट के बाद ये हो जाता है कि सब में वो जोश आ ही जाता है कि हमें करना है। पहले डर रहता है, ये तू फ़ोन ले ले, अच्छा, पहले डर रहता है, फिर वही तो है कि शो, मतलब, अ, जो डरे हुए हैं उनसे वो काम करवाना, क्योंकि सारे स्टंटमैन तो है नहीं, एक्टर्स हैं, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
हाँ ले लिया।
प्लस इस बार थोड़ा सा ज़्यादा प्रिकॉशन लेना पड़ता, पड़ा था। अ, कोविड चल रहा है as you know, protocols follow करने पड़ते हैं और उसके बीच स्टंट करना, और luckily it went off well, सब ठीक ठाक हुआ, सब सही सलामत हम वापस आ गए। सो या I am happy.
Rohit sir, आप, अ, किस बात से डरते हो?
मीडिया
सवालों से या फिर, अ,
मेरे को कोई टेंशन नहीं है, मैं खुली किताब है, तेरे को भी पता है, अपना कुछ है ही नहीं ऐसा कि। हाँ बोल।
अच्छा रोहित जी, जैसे कि अभी
अ, सारे, बट जिस, अ, अ, मुझे जिसने सरप्राइज किया that was Divyanka. Divyanka surprised me, क्योंकि एक, अ, पता चलता है ना कि, अ, जब ये खिलाड़ी जा रहा है तो डरता है या नहीं डर रहा है, वो निडर है वो लड़की। देन विशाल में एक जोश है क-, हर चीज़ कर जाने की। And so I would say Divyanka, Vishal, Arjun for that matter, मस्ती मस्ती में वो बेचारा कर जाता था, मतलब उसने, अ, बहुत सारा हंसाया भी हम सबको, आप लोगों ने ये भी देखा है, एंड, uh, स्टंट भी किया है काफ़ी। So yeah for me these three people.
Rohit ji, अ, जैसे आपको, अच्छा पहले।
Sorry, it's difficult because, and hats off to the team, Colors, uh, the team in Cape Town, uh, Endemol and everyone, the stunt team over there. Uh, क्योंकि प्रिकॉशन लेना बहुत ज़रूरी है। जैसे आपने देखा कि इंटरेक्शन तो हो गई, सो हर तीसरे दिन, आई थिंक तीसरे हर पांचवें दिन सबके टेस्ट होते थे, एंड देन, uh, सैनिटाइजेशन का ध्यान रखना, and they were on their toes. मतलब इस बार डबल मेहनत सबको करनी पड़ी, पूरी टीम को, because keeping the protocols in mind.
रोहित, अ, अक्सर हम कंटेस्टेंट से पूछते हैं कि आपकी क्या तैयारियां होती है शो के ज- जाने से पहले। आपने इत, आप इतने सालों से होस्ट कर रहे हो, आपकी कोई स्पेसिफिक तैयारियां होती है?
मेरी बचपन से मैडम, मैं पैदा इसके लिए हुआ था। <laughs> शो बाद में बना। <laughs>
अच्छा रोहित जी, जैसे अभी अभी आपको हैंडसम का टैग मिला यहाँ पर, आ, हम हाँ हाँ जी बिल्कुल बचपन से।
अभी अभी नहीं है रे, बचपन से, तू अभी पैदा हुआ है। हाँ हाँ हाँ,
एंड हम देखते हैं जिस तरह से आप होस्ट करते हैं एंड जिस तरह से आपकी हाइट है, बॉडी है, पर्सनालिटी है, नहीं नहीं, तो क्या आने वाले दिनों में हम आपको एक्टिंग की दुनिया में भी देखेंगे या?
तू तो ऐसे बोल रहा है, तू मुझे पहली बार देख रहा है। नहीं नहीं, मैं खुश हूँ, जो जितना कर रहा हूँ उसमें खुश हूँ, मैं अपनी फिल्मों में खुश हूँ, मैं अपने शो में खुश हूँ, बस। And I am happy whatever I am doing.
Okay.
So last season में जैसे ट्रेन का जो स्टंट इंट्रोड्यूस हुआ था, काफ़ी ऐसे स्टंट हुए जो हिस्टोरिक थे, फर्स्ट टाइम हुए थे, इस बार भी ऐसा?
इस बार भी है, और इस बार खास करके we have taken the show to a different level, reason being Cape Town. शुरुआत हमने केप टाउन में की थी और कई सालों बाद हम केप टाउन वापस, अ, आए हैं ये शो लेकर। एंड, अ, वहाँ एक मतलब केप टाउन को मैं मानता हूँ कि वो Fear Factor का, Khatron Ke Khiladi का गढ़ है, जो वहाँ काम हो सकता है। बाकी जगहों पे क्या होता है, हमें टीम को ले जाना पड़ता है। वहाँ पर हमारी पुरानी टीम है, वहाँ पर, अ, हमें एनिमल्स भी अगर हम देखें तो जिस तरह के एनिमल्स वहाँ मिलते हैं वो कहीं और मिलना मुश्किल हो जाता है। एंड इस बार वो जोश भी था सब में कि शो को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना है। And I think we have achieved that. जब आप लोग भी देखेंगे तो इवन you will realise के, अ, मैं रेयरली ऐसे बोलता हूँ कभी, but I think this time we have pushed, uh, envelope and we have just take, we have taken the show to next level. I mean I am really proud of this season.